मुख्यमंत्री ने बियाडी मेडिकल कॉलेज में 60 करोड रुपय के प्रसाशनिक भौन का सिलनाज किया इस अवसर पर मुख्यमंत्री योगिया देतनात ने कहा कि डबल एंजन की सरकार के प्रयासों से 6-7 वर्सों में पुर्वी उतर प्रदेश में इंसेफलाइटिस पूरी तरह नियंत्रित और समाप्त हो चुका है इसके उन्मूलन की बस घोसना बाकी है इंसेफलाइटिस नियंत्रण देश और दुनिया का एक सफलतम मॉडल है स्वास्त विभाग को नोडल विभाग बनाकर तयार किये गए इस सफलतम मॉडल का केंद्र गोरकपूर का बियाडी मेडिकल कॉलेज है सीम योगी गुरुवार को बियाडी मेडिकल कॉलेज में मुख्यमंत्री ने कहा कि जिस इनसे फ्लाइटिस से हर साल 1200 से 1500 मौते होती थी आज उसे पूरी तरह कंट्रोल करते हुए हम लोग मासूम बच्चों को बचाने में सफल हुए है सवभाविक रूप से उसके लिए जो मैन पावर लगता था उसमें जो संसाधन लगते थे उसको हम क्वालिटी ओफ हिल्थ के लिए अन्य लोगों को भी उपलब्ध कराने में उपयोग कर रहे हैं उन्होंने कहा कि इनसे फ्लाइटिस नियंतरण के सफलता मॉडल का केंदर बिंदू बियाडी मेडिकल कॉलेज बना क्योंकि सबसे ज़्यादा बोज इसी पर रहता था उन्होंने कहा हमने इनसे फ्लाइटिस का चरम भी देखा है और आज उसे समाप्त होते भी देख रहे हैं सीम योगी ने कहा कि 1977-78 से लेकर 2017 तक इनसे फ्लाइटिस को समाप्त करने के बारे में सरकारे सोचती तक नहीं थी 2017 में मुख्यमंतरी बनने पर मैंने समाप्त करने इसके उन्मूलन के बारे में मॉडल तयार करने पर विचार किया इसी सिलसले में कुशी नगर मुसहरों के बीच जाकर स्वचता अभियान चलाया उन्होंने स्वचता के तरीके समझाए साबून के प्रयों की जानकारी दी मुख्यमंतरी ने कहा कि स्वचता पर ध्यान कई बिमारियों का समाधान है इसे इंसेफलाइटिस समाप्त करने की दिशा में मिशन मोड में बढ़ाया गया तो परणाम सामने आया बीमारी का चरम भी देखा और आज समाप्त होते भी देखा इस औसर पर सदर सांसद रवी किशन ग्रामेड विधाग विपिन सिंग सहित अन्य लोग मौजूद रहे हाई टेक स्वास्य सुविधाई मिली है यहां प्रतिवर्ष उत्तर प्रदेश सहिप, नेपाल, बिहार और समीब वर्ती राजियों से बड़ी संख्या में लोग उप्चान के लिए आते हैं विधाई मिडिकल कॉलेज वाइरो इसर्स का देश की किसी भी मिडिकल सेंटर में या मिडिकल कॉलेज में समावेशी विकांस की इसी श्रिंखला में आज माननिय मुख्यमंत्री जी के करकमलों से बी आर डी मेडिकल कॉलेज चिकित सर्शिक्षा के साथ ही वैकल पिकूर्जा के खृत्र में जोड रहा है एक नए आध्याई मेडिकल कॉलेज में रेस को मोड पर एक मेडावाट ख्रमता के सोलर रूफटाप प्लांट की स्थाबना की गई है यह सन्यंत्र प्रतिवर्ष 14,60,000 यूनिट विद्यूत उत्पादन करेगा इससे बिजली विल में प्रतिवर्ष 72,00,000 रुपई की होगी बचा राजिकिय मेडिकल कॉलेज में 60 करोड रुपई की लागत से MBBS छात्रों के लिए प्रशासनिक भवन का शिलान्यास किया जा रहा है यह विकास कार्य बी आरटी मेडिकल कॉलेज को देंगे नई पहचान करके दिखाई जो डबल इंजिन की सरकार है वो अलियों के साथ आप सभी इस शड़ को अभिभूत करें साथ करोड की लागत से G-5 प्रशासनिक भवन का शिलान्या के करकमलों से संपन्ध होता हुआ सादर धनिवाद महोदे आप ज्यान की प्रकाश पुंज हैं दिप्तिमान जो दिनकर मैं बाबा रागवदास मेडिकल कॉलेज के सॉलर लूट प्लांट के लोकारपन और यूजी की बड़ीवी ठिट्टि सिर्स के लिए नए भवन के यहां पर सलन्यास का रिक्रम में बस्तित गोरपपुर के लोगप्रिय सांसद स्री रभी के सन शुकला जी बास गाउं के मनने सांसद स्री कमलेश पास्वान जी जला पंचैल की अध्यक्स स्री मतिसातना सिंग जी महापौर डॉक्टर मंगलेश श्रिवास्टो जी अमारे मन्ने विधायक गौण सी बीपिन सिंग जी महंदरपाल सिंग जी प्रदीप सुकला जी टॉक्टर विमलेश वास्वान जी टॉक्टर धर्मेत्र सिंग जी प्रमुक्ष चुचिकिस्षा स्वास्तियम परिबार कल्यान सिपार्थ सार्थी सें सर्मा जी आजकीस कारिकरम में पस्तित वैंसी पावर एमडी एंसीयो शिरोहित चंद्रा जी ब्याडी मेडिकल कॉलेज के सभी यहां के आचारेगन उपस्तित प्याडी मेडिकल कॉलेज के सभी मेडिकल के चात्र चात्राएं और बैनोर भाईयों आज का दिन इस मेडिकल संस्थान के लिए बहुत महत्तुपून दिन है जब यहां पर Green and Clean Energy का बाहा का ब्याडी मेडिकल कॉलेज बन रहा है इसके साथ ही ब्याडी मेडिकल कॉलेज में पचास MBPS की बढ़ी वी सीटों के लिए नए इंफ्रस्ट्रक्चर के लिए यहां पर सुलान्यास का कारेक्रम भी संपन्न हो रहा है इस उसर पर पुरे ब्याडी मेडिकल कॉलेज को फिर्दे से बढ़ाई देते भे प्रदेश सरकार की चिकिसा सिक्सा विभाग को जनोंने ग्रीन एड क्लीन इनरजी और पूरवी उत्तर प्रदेश की आउस्यक्ता को ध्यान में रख करके यहां पर नए इंफ्रस्ट्रक्चर के लिए समय से इस कारेक्रम को आगे वढ़ाया है धन्यवाद देते वे आप सब की प्रती में अपनी सुप काम लाई देता हूँ और मुझे प्रसंता है कि ब्याडी मेडिकल कॉलेज ने भी इसमें लीड़ी है कि रोप टाप सॉलर पैनल नगा करके आज जहां बिना पैसा खर्च किये वे बिना पैसा खर्च किये वे एक मेड़ावाट विजली जनरेट होगी इन छटों पर एक मेड़ावाट की विजली पहना होगी 72 लाग रुपे की पज़त भी होगी और 72 लाग रुपे जो आपका दगबग डेट लाग रुपे डेट करोण रुपे बिजली का बिलाता है उसमें से 72 लाग रुपे की भरपाई तो इसी से हो जाएंगे यानि बिजली का बिल आपका आदा हो गया और आपको कुछ भी नहीं देना पड़ेगा यानि यही होता है उस भावतूद लेंड का हमने जो छट खाली पड़ी भी थी उस खाली छट का उप्योग भी कर दिया और साथ साथ आपको क्लीन एंड ग्रीन इनर्जी भी मिल गई या प्रधान अंत्री ची के स्वीजन को भी आगे बढ़ाता है जो भारत ने तै किया है कि 2070 तक हम पूरी तरीके से क्लीन एंड ग्रीन इनर्जी की तरफ जाएंगे वैकल पिक उर्जा उसका एक बहुत बड़ा माद्यम हमारे पास है और यहां पर तो वस में लगभग दस महीने ऐसे हो सकते हैं अच्छी सॉलर इनर्जी को प्राप्त कर सकते हैं उसका उप्योग हमें करना चाहिए और आज इस दिसामे जो प्रियास प्राडम हुआ है इस प्रियास को भी आगे बढ़ाने क्या हो सकता है अगर इन छटों पर इनका उप्योग करते भी या नारियों के ओपर जो हमारी खाली जगए है या बॉंडरीवाल के किनारे भी बॉंडरीवाल के ओपर भी हम एक प्लान करके सॉलर पैनल लगा सकते हैं तो बहुत स्पेस आपके पास मिल सकता है और मझे लगता है कि जितनी यहां की आउसिता है उसके इंड़ूप clean and green energy इस कैपस में सॉलर पैनल से वसमें दस मेहने तो बनी ही सकता है दस मेहने के बिजली की बज़त भी अगर आप कर लेंगे दस मेहने में बिजली की कुछ बज़त कर लेंगे तो हाँ medical college के लिए भी उप्योग होगा और साथसन के लिए उपर भाड को कम करने में मदद करेगा और उस पैंसे का उप्योग इसी प्रकार की इंफ्रस्टक्चर पे करने में हमें मदद मिलेगी क्योंकि अब तो ब्याडी मिडिकल कॉलेज का कंपटिशन किसी मिडिकल कॉलेज से नहीं है ब्यारी मेडिकल कॉलेज काफी आगे वड़ चुका है अब ब्यारी मेडिकल कॉलेज को कमपटिशन करना है एक सुब रखपुर के साथ और इसके लिए अपनी को तेया है क्वालिटी इस समय दोनों की पैरवल चल लई है याद करना और ब्याडी मिडिकर कॉलेज के लिए इसने में तोकूर होगा क्योंकि यहां की कुछ पुरानी फैगर्टी है जो बहुत अच्छा काम की है अच्छा काम करते हैं लंबा एक्सपीरियंस उनके पास है वे थोड़ा प्रियास करेंगे तो जैसे एसे पीजियाई और एमस दिल्ली की एक पैलल वो चलती है कंपटीशन चलती है ऐसे ही आप गोरगपूर में अकीले प्याडी मिडिकर कॉलेज और एमस गोरगपूर के पीच में स्वस्त प्रतिस्परदा को आगे बढ़ा सकते हैं नौलेज का दान प्रतान हो हम अच्छी best practices को एक दूसरे के साथ जोड सकते हैं लेकिन हमें उस दिसा में आगे बढ़ाना होगा quality, health quality कैसे हम देश सकते हैं और इसके लिए मैं अपने सभी चिकित्सकों से कहूँगा जो यह हमारे आने वाले चिकित्सक हैं medical students से इन सबसे मैं कहूँगा एक अपने को याद रखना निप्रीव परस्थित्यों मैं आपके पास workload हो सकता है लेकिन धैरे कोई बगार कारे करना बिना किसी उसके मैं आपके पास आने के पहले 500 लोगों की समस्याओं को सुनके आया हूँ सुवे सुवे 500 लोगों से मिलकी आया हूँ पर रहा थे लेकिन हमने धैरे नहीं कोई अपनी समस्याओं के बोला था कोई अच्छा भी बोला था कोई बुरा भी बोला था हमें सुनना पड़ेगा क्योंकि हम उसके लिए बने हैं और उसके लिए अगर हम अपने आपको तयार नहीं करेंगे अच्छा चिकेट सक नहीं बन पाएंगे हर पेसेंट की अपने किस्ट्री है हर पेसेंट के साथ उसकी फेमली बैक्गराउंड भी जुड़ती भी दिखाई देगी वहाँ की समाजिक, वहाँ की आर्थिक, वहाँ की भागलिक प्रस्पितियों की जैनकारी भी आपको देखने को मिलेगी अगर अपनी छोटी सी नोट बुक में उनको नोट करते वे अगर आप एक अच्छी स्टेडी तियार करेंगे बहुत सारी समस्या का मेडिकल छेतर में एक क्रांटिकारी प्रवर्टन आप लापाएंगे और मेडिकल ब्याडी मेडिकल कॉलेज एक ऐसे स्थान पर बना हुआ है जहां पे पूर्वी उत्तर प्रदेश में उसी नगर से भी, दिवरिया से भी, महराजगन से भी, गोरकुर से भी बस्ती से, संतकभी नगर से, सिदार्थ नगर से, मौव से तो पेसिंट आते ही हैं बिहार के भी, आरदस जिनपतों से और नैपाल की तराई के भी बहुत बड़े छेतर से पेसिंट यहां पर आते हैं इन सब कीพ्रिष्ट भूमी को समझने में भी आपको मदद मिलेगे रोग को जाना ही नहीं! उसकी प्रिष्ट भूमी में भी जाना और फिर उसके सफलतां गीवारण के उपैए को भी आगे बढ़ने की सामें तभी आप सफ़ लुपाएंगे धैरे के साथ, पूरे पिसेंस के साथ, संबेदुन सील तरीके के साथ, हमें इसका समाधान लिगाना है, जब इस दिसामे आप प्रियास करेंगे, याद करिए, इनसे फ्लाइटीस उनने सो सतातर अठातर में यहां पहली बार आई थी, और सता मैं जब मैं ही मुख्य मंत्री बना, तो मैंने सामने चैलेज था, मैंने का उप्चार नहीं, इसका उन्मूलन करना है, इसको सदेव के निस्समाधत करना है, और हमने कारियोजना इसी बात को लेके बनाई थे, जब मैं 2017 में पहरी बार उसी नगर जिले में, इस कारे के के लिए हमें एक अभियान चलाना है, अभियान कैसा होना है, तो इसके लिए वहाँ पर एक अभियान चला था, एक कारिकरम बनाने के लिए, हमने का स्वच्छता का अभियान और सुप्त बेजल के आपूर्ति के लिए कपर ने इसके बड़े कारिकरम को हमने आगे बढ़ा तेरे को सरम नहीं आती है गरीबों को साबुन पांट रहा है उनका अपमान कर रहा है और जब दो सा तीन साल के बाद करोना आया था और जब करोना में सबसे पहला उपाय दुनिया क्रिशिस्वक्यों ने का कि बार बार साबुन से हाथ धोईए तो हमने उसी रिपोर्टर को बताया था मैंने के खर देखो क्या बता रहा है मैंने क reliable क्या ताक्टर क्या कहा रहा है मने का देखो हमने तीन साल पहले इसी लिए कहा था सच्चसेदें कर तो बहुत सारी बीमारियों का समाधन अपने आफ़ चाएगा और वसी सच्चसे सु decent के लिए हम दोए अब देखा होंगे इसे प्लाइटिस जब टेग मिस्व मोड में अग्यान बढ़ाया गया प्रेणाम हमारे सामने है हम लोग देखते हैं मैंने देखा है यहां प्रेडी मेडिकल कॉलेज में और आज हम उसको जब समात होकर कि उसके उन्मोनर की गोश्णा होनी मातर बागी है तो उन इस्तितियों में हम कह सकते हैं कि यह किया जा सकता है एक डॉक्टर के रोप में आपको अपनी नीच जिमेदरियों का निल्वन करना है सरकार आपको इस बात कर्याश पास्वस्त कर सक करती है तेकि आज का समय नवाचार का है इनोवेशन रिससे डेवलमेंट का है और यह केंद्र अब उस रोप में कार्य करते वे दिखाई देने चाहिए लोगों के नहीं रहा दिखाने के लिए इस भीड़े में आगे बढ़ना है इस दिसामें बिना धैरे के बिना सम्विदंशी तरीके से आगे बढ़े के हम कभी अपने लक्षे को प्राप्त नहीं कर सकते और मजे लगता है किस दिसामें आप सब मिलकर के प्रियास करेंगे अब उत्तर प्रदेश जिस दिसामें आगे वड़ चुका है एक नया उत्तर प्रदेश है अभी देखो हम 19 को अगले चार दिन के अंदर देश का सबसे बड़ा निवेस उत्तर प्रदेश में करवानी जा रहे है ग्राउन प्रेकिंग स्रेमनी उत्तर प्रदेश की होने जा रही आदने प्रधान मंत्री जी के करकम्रों स प्रियात रखना अब तक जितने भी ग्राउन प्रेकिंग देश के अंदर हुए होंगे वह दस लाग करूर से नीचे के हुए हुए होगे पहली बार कोई राच जैसा भी होगा जो दस लाग करूर से दिक के निवेस प्रस्ताव का एक साथ सलामया सकराएगा तो उत्तर प् उस अभियान को लेकर के भी हम आगे बढ़ना चाहते हैं तो उसमें अब हर इस्ट्यूशन को अपने अपनी जम्यदरियों को लेकर के आगे बढ़ना होगा अपनी जम्यदरियों का निर्वान करना होगा अगर हम इस दिसामे प्रियास कर आएंगे तो इसके बेहतर मिनाम ह होंगे और मिझे आत्परसंदता है कि यहां पर दोनों कार्या है यानि हमने वह भी दिन देखा है जब इस मेडिकल कॉलेज की मानेता समाप तो हो रही थी और बाद में सीड आनी कर दे गई थी लेकिन आज सीड भी आगे बढ़े कि सीड भी बढ़ चुकी है और सीड बढ़ने के साथ है उसके नए इंफरस्टर्टर के लिए भी सलानिया सोड़ा है लेकि जो हमारी फ्योचर क्या हो सकता है कि हमें स्वाच और ग्रीन इनरजी चाहि करेंगे उसके लिए रूप टाप सॉलर्ण पैनल के स्थापना करते भी हम इसका उप्योग कर भाएंगे वन मिगावाट विद्धुत पातन का एक कारे इसके माद्यम से प्रारम हो रहा है ब्याड़ी मेडिकल कॉलेज को इसके लिए हिर्दे से बढ़ाई देते वे आप